तो हाई फ्रेंड्स वेलकम तो मैं चैनल गाईज तो आज मेरा ट्यूशन छुटी था तो मैं आज क्लास नहीं गई हूँ और आज मैं घर पे हूँ तो मैं सोच रही हूँ क्यों ना आज मैं आलू का चिप्स बनाओं मैंने कभी नहीं बनाया है यह मेरा फर्स टाइम है तो मै आलू का चिप्स बनाओंगी और आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कैसा बना कैसा नहीं और eak smir Zhang करेंगी कैसा लगा कैसा नहीं तो हमको तो बनाने नहीं आता i' तो मैं अपनी बलकी एक दी है उसके साथ मिलके बनाओंगी तो चलिए बनाते हैं आलू का चिप्स यह हम लोग का खुद का घर का ही आलू है तो बहुत ज्यादा आलू है ना तो सोचे क्यों ने चिप्स बना दिया जाएगा कि तो इतना आलू है आलू को पहले चीलते जाना है हम चील रहें चील के दिखाएंगे और शाइपे दिदी काटते जारे दिदी अक बर काट के दिखार दीजी आना है पतला-पतला पतला पतला ऐसे काटते जाना है और हम इधर छील रहे हैं इधर ऐसे छीलते जा रहे हैं तो गंदा होते जा रहा है पानी में डुबाते जा रहे हैं और फिर दुबा के निकाल के काटते जा रहे हैं तो अभी हम जो आलू छिली ना उसका छिलका निकल गया तो इह हम बैल को देन्या है दे देते हैं क्रेवो मेरे भाई मारोगे तो नहीं ना लो देखिए पहले आलू को छिल लिए फिर बार दूह लिए और फिर से यहां पर दूह लेंगे उसके बाद आप लोगो दिखेंगे हम और दिदी मिलके पुरा इतना इतना सारा छेल भी लिए काट भी लिए पूरा हालात खराफ हो गया लेकिन बहुत मस्क लग रहा देखने में परस्ट टाइम बना रहे हैं देखते हैं कैसा बनता है कैसा ने आज इतना बनेगा उतना ही आप लोगों के साथ सेयर करेंगे देखिए पूरा फूल एक डेक्ची है बस इतना साइस बचा हुआ है थोड़ा साथ अनुसार थोड़ा सा नमक डालेंगे थोड़ा सा नमक ज्यादा डालेंगा क्योंकि पानी ना सोख कर लेगा नमक को तो अभी गैस में चढ़ा दिये तो इसको 20 मिनट तक रखेंगे गैस अधर उबल रहा है और आम इधर बैठे हुझे हैं और बीच में ना सोड़ा इदम हलका सा डाल देना ताकि वो फुलेगा और हम थोड़ा सब कलराने के लिए हलका सा हल्दी डाल दिये हैं अगर आपको हल्दी डालना है तो डाल सकते हैं नहीं डालना है तो नहीं डाल ये लेकिन सोड़ा हल्का सा ज़रूर डालेगा कि तूत गया तो समझ जाएब कि हो गिया है अब इसको छान लेंगे हम लोग पस छानने वाला कुछ नहीं है इसलिए इसमें जान रहें जो गार करके आप लोग पास छानने वाला तो छान लीजिए गारा अभी छत में पहुंच गए हैं सारा समान को लेकर छत में आ गया हैं और यहां सारी बिछा ले रहे हैं सारी पूरा क्लीन है अच्छा से साफ कर लिए थे तो रुक्य एक बार भी छान लेना है और सारा समान देखिए लेकर आगी है जाची आई अभी साड़े ग्यारा बजरा अभी बहुत धूप है अभी छत में आगे हम जली-जली करते हैं अब इसको एक-एक करके पूरा पसाथा आए तो हो गया देखिए पूरा एक साड़ी तो हो गया है हम लोग पसार लिया अब इसको सुखने देंगे पूरा धूप में और छाओं जब साम होगा तब उतारेंगे पूरे नीचे सबसमान लेके और थोड़ा राम करेंगे साम हो गया है और अभी छत पर आये हैं दिखाते आप लोग को कितना सुखा है और नई सुखा है सुख गया है कल भर और सुखाएंगे इसको तो दिखाएंगे आप लोगों को इतना हो गया है तो मैं जब खाना बना रही थी तो मैंने कुछ छान के देख लिया यह बहुत टेस्टी था तो फ्रेंड मैंने टेस्ट करके देख लिया यह बहुत टेस्टी बना था और एकदम कुर कुर बना था क्या बोलते हैं एकदम मस्त बना था जो भी है ना तो मैं इसको बहुत सारा बना के और भी रख लूँगे और मैं इसको बरसात में छान-छान के खाऊंगी तो फ्रेंड आज का वीडियो यहीं तक अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब मैं चैनल